तो लास्ट वाली वीडियो में मैंने दिखाया था कि मैंने कैसे एरे का यूज़ करके एटमेगा थ्री टू एट के EEPROM में डेटा यानी कैरेक्टर को स्टोर किया था, जो कि परमानेंटली स्टोर हुआ था। या यूँ कहें कि जब तक हम लोग उसको डिलीट नहीं कर देते तब तक वो उस EEPROM में स्टोर रहेगा। बहुत सारे सब्सक्राइबर ने मुझसे ये पूछा कि क्या हम आर्डिनो में जो कोड अपलोड करते हैं उसको डिलीट कर सकते हैं, तो मेरा आंसर है नहीं, क्योंकि गाइस आर्डिनो में कोई ऐसा प्रोग्राम, कोई ऐसा फंक्शन नहीं है कि जिसका हम लोग यूज़ करके एग्जिस्टिंग प्रोग्राम को हम लोग डिलीट कर सकते हैं। तो इसका सिंपल सा तरीका ये है, जो कि मैंने आप लोगों को रिप्लाई करके कमेंट में बताया भी था कि हम लोग किसी भी प्रोग्राम को, न्यू प्रोग्राम को हम लोग अपलोड करते हैं तो पहले वाला जो प्रोग्राम होता है वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं आज की वीडियो के टॉपिक की तरफ। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आप लोगों को स्ट्रिंग को समझाने वाला हूँ। तो पिछली वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को EEPROM के अंदर डेटा को सेव करके बहुत ही आसान तरीके से दिखाया था, जो कि बहुत ही ज़्यादा वियर्ड भी था। उसमें मैंने ये किया था कि डेटा को सेव करने के लिए एक अलग-अलग कैरेक्टर का मैंने एरे बनाया था, जो कि बहुत ही ज़्यादा वियर्ड लग रहा था। पर आज की वीडियो में मैं आप लोगों को उसी कोड को स्ट्रिंग की हेल्प से अपने EEPROM के अंदर डेटा को सेव करके दिखाऊंगा। अब हम लोग बात करते हैं कि स्ट्रिंग होता क्या है। तो चलिए सबसे पहले एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में दिखाया था कि मैंने अपने नाम को जो है EEPROM के अंदर सेव किया था, तो उसमें मैंने क्या किया था एरे के अंदर कि अलग-अलग कैरेक्टर का सिंगल कोट्स की हेल्प से उसको सेपरेट किया था। लेकिन हम लोग वही बात करें स्ट्रिंग के बारे में, तो स्ट्रिंग ग्रुप ऑफ कैरेक्टर होता है। जैसे कि मेरा नाम हो गया मोहम्मद सैफ, तो इसमें अलग-अलग कैरेक्टर को मिलाकर मेरा नाम बना है, जिसको हम लोग स्ट्रिंग कहेंगे। अब गाइस हम लोग चलिए समझते हैं कि अपने प्रोग्रामिंग में स्ट्रिंग को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं, कहाँ यूज़ करते हैं। तो बात की जाए गाइस स्ट्रिंग के बारे में, तो Arduino Programming में कोई ऐसा डेटा टाइप नहीं है जो कि स्ट्रिंग को स्टोर कर सके। जैसे कि हम लोग इंटीजर के लिए इंट का यूज़ करते हैं, फ्लोटिंग पॉइंट के लिए हम लोग फ्लोट डेटा टाइप का यूज़ करते हैं, और भी बहुत सारे डेटा टाइप्स हैं जैसे कि वॉइड हो गया, बुलियन हो गया, वर्ड हो गया, शॉर्ट हो गया, डबल हो गया। तो ये सारे डेटा टाइप्स हैं जिसके अंदर हम लोग अलग-अलग वैल्यूज़ को स्टोर करते हैं। लेकिन अगर हम लोग अपने प्रोग्रामिंग के अंदर चाहें कि हम लोग स्ट्रिंग को डिफाइन करें अपने प्रोग्राम के अंदर, तो कोई ऐसा डेटा टाइप नहीं है जैसे कि स्ट्रिंग हम लोगों ने लिख दिया कि डेटा टाइप स्ट्रिंग है, उसके बाद फिर हम लोगों ने उसका आइडेंटिफायर लगाया, उसके बाद फिर हम लोगों ने स्ट्रिंग को सेव करना स्टार्ट कर दिया। ऐसा कोई डेटा टाइप अभी तक हम लोगों के प्रोग्रामिंग में नहीं आया है। तो अगर हम लोग अपने प्रोग्राम में स्ट्रिंग का यूज़ करना चाहते हैं तो इसके लिए सिर्फ एक ही मेथड है, जिसको मैं आप लोगों को आगे अभी वीडियो में समझाने वाला हूं। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने आईडीई के ऊपर और हम लोग देखते हैं कि हम लोग स्ट्रिंग को अपने प्रोग्राम में कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे डिफाइन कर सकते हैं, जिसमें हम लोग कैरेक्टर का एरे बना के हम लोग स्ट्रिंग को डिफाइन करते हैं। तो गाइस Arduino Programming के अंदर स्ट्रिंग को बनाने का सिर्फ एक ही मेथड है, जैसे कि मैं आप लोगों को अभी लिख कर दिखाता हूँ। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे कैर, क्योंकि हम लोग इसके अंदर कैरेक्टर का एरे बनाने वाले हैं। उसके बाद फिर हम लोग इसका आइडेंटिफायर देंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर दे देता हूँ मैसेज, या फिर आप लोग कुछ भी दे सकते हैं यहाँ पर, जैसे कि डेटा भी दे सकते हैं। उसके बाद फिर हम लोग इसको ओपन और क्लोज ब्रैकेट से इसको क्लोज करेंगे। अब यहाँ पर हम लोग स्पेस देके असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ करते हैं और यहाँ से हम लोग डबल कोट्स के अंदर हम लोग अपने स्ट्रिंग को डिफाइन करेंगे। अब यहाँ पर मैं अपने स्ट्रिंग को लिखने वाला हूँ, hello I am Saif Ibrahim. तो इसको मैंने यहाँ पर लिख दिया। तो और यहाँ पर हम लोग इसको सेमी कोलन से टर्मिनेट कर देंगे। तो गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस टाइप से हम लोग अपने प्रोग्राम में स्ट्रिंग को डिफाइन करते हैं। तो गाइज अब हम लोग अपने मेन प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को आज की वीडियो में सेम प्रोग्राम को रिपीट करने वाला हूँ। तो इस प्रोग्राम को हम लोग लिखना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले लिखेंगे कैर, उसके बाद फिर मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ यहाँ पर मैसेज। मैं डबल कोट्स के अंदर कुछ भी मैसेज को जो आर्डिनो के EEPROM में सेव करना चाहता हूँ उसको मैं यहाँ पर लिखूंगा। जैसे कि मुझे लिखना है hello I am Saif from Softech tube channel. तो इसको मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया है, जिसको मैं अपने EEPROM के अंदर सेव करने वाला हूँ। अब हम लोग नेक्स्ट लाइन में बढ़ते हैं जिसमें हम लोग अपने सेटअप फंक्शन को लिखेंगे। तो गाइस मैं चाहता हूँ कि मेरा जो डेटा है EEPROM के अंदर सेव हो, तो साइड बाय साइड मैं उसको अपने सीरियल मॉनिटर पर प्रिंट करके देख भी सकूं कि क्या चल रहा है मेरे EEPROM के अंदर। तो इसके लिए मुझे सीरियल पोर्ट को इनिशियलाइज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने इसको इनिशियलाइज कर दिया है eleven fifty two double zero से। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग बढ़ते हैं और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मेरे जो EEPROM के अंदर डेटा सेव होने से पहले कुछ मैसेज प्रिंट हो। इसको मुझे प्रिंट कराना है EEPROM के अंदर डेटा को सेव होने से पहले। अब यहाँ से नेक्स्ट लाइन में मैं अपने मेन प्रोग्राम को लिखने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ फोर। अब इसको इनिशियलाइज करने के लिए सबसे पहले हम लोग इसका आइडेंटिफायर देंगे। इसका आइडेंटिफायर मैंने दे दिया है कैर आई डी एक्स, क्योंकि जो मेरे EEPROM के अंदर जो डेटा स्टोर होगा कैरेक्टर बाय कैरेक्टर स्टोर होगा, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको कैर आई डी एक्स यानी कि कैरेक्टर इंडेक्स दे दिया है। तो यहाँ पर मैंने कैर आई डी एक्स को ज़ीरो से इनिशियलाइज करके एस टी आर लेन मैसेज को यहाँ पर लिखा है। अभी मैं आप लोगों को इसको और अच्छे से बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं अपने प्रोग्राम को लिख लेता हूँ यहाँ पर। अब यहाँ पर मैंने अपने प्रोग्राम को लिख लिया है। इसको मैं अभी आप लोगों को समझाऊंगा। इससे पहले कि मैं यहाँ पर एक चीज़ भूल गया हूँ, जो कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि अगर हम लोग अपने प्रोग्राम में Arduino Programming के अंदर वाइड लूप वाले फंक्शन का यूज़ करें या फिर नहीं करें, लेकिन हम लोगों को उसको लिखना ज़रूरी होता है। तो इसको मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने अपने वॉइड लूप वाले फंक्शन को लिख लिया है। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर दिखता होगा कि मैंने अपने स्ट्रिंग को डिफाइन कर दिया जिसको मैं अपने EEPROM के अंदर स्टोर करने वाला हूँ। अब नेक्स्ट लाइन में यानी कि थर्ड लाइन में मैंने वॉइड सेटअप को लिखा है। उसके बाद फिर मैंने कर्ली ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिखा है serial dot begin eleven fifty two double zero. इसका मतलब क्या है कि मैंने अपने सीरियल पोर्ट को इनिशियलाइज किया eleven fifty two double zero baud rate से। अब नेक्स्ट लाइन में यानी कि लाइन सिक्स में मैंने लिखा है serial dot print line writing to EEPROM memory, यानी कि मैं चाह रहा हूँ कि मेरे EEPROM के अंदर मैसेज को सेव होने से पहले, डेटा को सेव होने से पहले एक मैसेज प्रिंट हो राइटिंग टू EEPROM memory. तो इसको मैंने यहाँ पर लिखा है जो कि मेरे सीरियल मॉनिटर पर प्रिंट होगा। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोग बढ़ते हैं अपने मेन प्रोग्राम की तरफ, जहाँ पर मैंने फॉर लूप का यूज़ किया है। अब फॉर लूप के अंदर मैंने वेरिएबल बनाया है कैर आई डी एक्स, यानी कि एक एक जो मेरे EEPROM के अंदर जो स्ट्रिंग स्टोर होगा वो वन बाई वन कैरेक्टर के हिसाब से स्टोर होगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसका नाम दे दिया है कैरेक्टर इंडेक्स यानी कि char I D X equal to zero.
यानी कि यहाँ पर ज़ीरो क्यों होगा अभी मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ। उसके बाद फिर मैंने इस फॉर लूप को एंड किया है एस टी आर लेन मैसेज। अब यहाँ पर मैं क्या कह रहा हूँ, जैसे ही मेरा प्रोग्राम स्टार्ट होगा सबसे पहले ये मैसेज प्रिंट होगा, उसके बाद फिर हम लोगों का फॉर लूप स्टार्ट होगा। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि फॉर लूप का जो कैर I D x का वैल्यू सबसे पहले जीरो करेगा हम लोगों का फॉर लूप, हम लोगों का प्रोग्राम जो है नेक्स्ट लाइन में यानी कि अंदर आएगा। अब यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल बनाया है सेव कैर, जिसका डेटा टाइप है कैर, यानी कि इसके अंदर जो भी डेटा स्टोर होगा वो कैरेक्टर होगा। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पर इसको असाइन कर दिया है मैसेज कैर I D x, यानी कि यहाँ पर जो कि मैंने यहाँ पर इस मैसेज को डिफाइन किया था इसको यहाँ पर ये लेगा। यानी कि कहने का मतलब क्या है, अभी कैर I D x का जो वैल्यू था जीरो था। अब हम लोगों का प्रोग्राम जो है इस जीरो को लेकर जाएगा और इस मैसेज के अंदर पता करेगा कि जीरो प्लेस पर कौन सा है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को फिर से बता देना चाहता हूँ, हम लोगों के स्ट्रिंग का जो एच है जीरो प्लेस पर है, ई वन प्लेस पर है, एल जो है टू प्लेस पर है। तो इसी तरीके से हम लोगों का प्रोग्राम जो है आगे बढ़ता जाएगा। तो अभी हम लोगों का जो प्रोग्राम है कैर I D x का वैल्यू जीरो है, यानी कि यहाँ पर जीरो प्लेस पर एच है। अब इसको लेकर आएगा और इस सेव कैर के अंदर इसको सेव कर देगा। तो अभी हम लोगों का सेव कैर का वैल्यू हो गया एच। अब नेक्स्ट लाइन में हम लोगों का प्रोग्राम क्या करेगा कि EEPROM डॉट राइट। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है गाइस कि EEPROM dot write, EEPROM के अंदर मुझे डेटा को सेव करना है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर EEPROM डॉट राइट नाम के फंक्शन का यूज़ किया है। इस वजह से यहाँ पर मैसेज आ रहा है नीचे में, आप लोग देख सकते हैं कि use of undeclared identifier EPROM. तो यहाँ पर मैंने अपने लाइब्रेरी को डिफाइन नहीं किया है, ऊपर में ऐड नहीं किया है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं अपने लाइब्रेरी को ऐड करूँगा यहाँ से ये मैसेज हट जाएगा। तो गाइस आप, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों का जो एरर वाला मैसेज था वो डिसअपियर हो चुका है। अब यहाँ पर हम लोगों का प्रोग्राम क्या करेगा कि EEPROM डॉट राइट वाला जो फंक्शन है वो काम करता है EEPROM के अंदर डेटा को सेव करने का, राइट करने का। तो अभी हम लोगों के कैर I D x का वैल्यू फॉर लूप के अंदर ज़ीरो था, तो यहाँ पर जो एड्रेस होगा ज़ीरो होगा, यानी कि हम लोग मेमोरी में बहुत सारा स्पेस होता है। जैसे कि हम लोग अपने मोहल्ले में रहते हैं तो उसमें अलग-अलग जो जगह होता है, अलग-अलग जो घर होता है, उसका अलग-अलग एड्रेस होता है, हर घर का यूनिक एड्रेस होता है। इसी तरीके से मेमोरी में भी हर जो लोकेशन होता है उसका यूनिक एड्रेस होता है। तो यहाँ पर मैंने ज़ीरो से स्टार्ट किया है, यानी कि यहाँ पर कैर I D x zero, यानी कि ज़ीरो एड्रेस पर मैं सेव कैर को राइट करना चाहता हूँ। अब सेव कैर का वैल्यू क्या था गाइस, एच था। तो यहाँ पर EEPROM डॉट राइट नाम का फंक्शन क्या करेगा कि ज़ीरो एड्रेस पर सेव कैर यानी कि एच को सेव कर देगा। उसके बाद फिर हम लोगों का प्रोग्राम नेक्स्ट लाइन में आएगा और सीरियल मॉनिटर पर सेव कैर को प्रिंट करेगा जो कि एच था। उसके बाद फिर 20 मिली सेकंड के लिए हम लोगों का प्रोग्राम जो है डिले पर जाएगा। अब फिर से हम लोगों का प्रोग्राम फॉर लूप के अंदर आएगा और यहाँ पर कैर I D x का वैल्यू वन कर देगा। अब यहाँ पर देखने वाली बात है कि कैर I D x का वैल्यू वन है। उसके बाद फिर हम लोगों का प्रोग्राम नेक्स्ट लाइन में आएगा और सेव कैर के अंदर मैसेज कैर I D x यानी कि कैर I D x का वैल्यू अभी वन है। तो अब हम लोगों का प्रोग्राम जो है इस मैसेज के अंदर आएगा और वन प्लेस पर ई है, ई को लेकर आएगा और उसके बाद फिर इस सेव कैर के अंदर ई को सेव कर देगा। और हम लोगों का प्रोग्राम नेक्स्ट लाइन में आएगा EPROM dot write char I D X, यानी कि वन एड्रेस पर ई को सेव कर देगा। इसी तरीके से हम लोगों का प्रोग्राम जो है आगे आगे बढ़ता जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि एस टी आर लेन का मैंने यूज़ यहाँ पर क्यों किया है। तो गाइस इस स्ट्रिंग में हर कैरेक्टर का अलग-अलग प्लेस है, तो इस केस में मैं अलग-अलग उसका कैरेक्टर को तो गिनूंगा नहीं, इस वजह से मैंने यहाँ पर लिखा है एस टी आर लेन, यानी कि ये S T R len pre defined function है। ये क्या करेगा कि मेरे जो मैसेज के अंदर जितना भी स्ट्रिंग है उसका लेंथ काउंट करेगा, यानी कि हम लोगों के इस मैसेज के अंदर 46 कैरेक्टर है। अब चलिए हम लोग इसको कंपाइल करते हैं और उसके बाद फिर इसको रन करके देखेंगे कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है सक्सेसफुली रन हो रहा है या फिर नहीं। तो इसको हम लोग सबसे पहले कंपाइल करेंगे। यहाँ पर मैंने इसको कंपाइल फिनिश कर लिया। अब चलिए हम लोग इसको रन करके देखते हैं। तो गाइस अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों का स्केच जो है आर्डिनो में अपलोड हो चुका है। अब हम लोग अपने सीरियल मॉनिटर को ओपन करेंगे और जो हम लोगों ने बाउड रेट को सिलेक्ट किया था सबसे पहले हम लोग सेटिंग में जाकर उसको देख लेंगे। तो गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है सक्सेसफुली रन हो गया है। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को कोई सा भी डाउट रह गया हो तो आप लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.